नमस्कार दोस्तो मैं इसको सिंग महरा प्रगति कोचिंग सेंटर मां आपका सहबत करता हूं दोस्तो हमारी आपकारी की टैस्टरी चल रही थी उसे में भी हमने जोग्रफिजी टैस्टरी चलाई थी आद दूसी को आगे बढ़ाते हुए हमारे उनीच्वी टैस्टरी जै यह ने की सही कि अगला पर उक्रफ है परण से चार स्राफिंगे इसमें अगला निल्फित ऑनसे में से है दोस्तों जो जन जाती है दोस्तों जो केरल में पाई जाती है इसमें तीन और जन जाती है लेपचा डफला और डफला और ठीक है हम चेचु की बात कर रहें दोस्तों जो जन जाती है और यह केरल के कुछ पाई जाती है और लेपचा है दोस्तों जो लेप्चा जन जाती है वो सिख्कम में पाया जाती है और जो डफ साथ डफ ल परåदेशतिंग पाई जाती है अगला के लोग कहा कर निवासी अगर वखमरी और मैंने आपको पहले में बताया था कि भूख से मौत होने के कारण यह जनजाथी काफी चर्चा में रही थी अगला क्वच्चन इसी में हमारा नदी है वह किअंगा दक्शनी तर手े मिलती है जो नहीं मिलेगी व्लूधि ये कौन सा रखेंगी प्रिक्स स्साइं को सा उस 시त नो मा अवाल को साहें तो नहीं मैस्झा क्षमित है こुरू कर दिखें ती को सलएन निन देखा है कौन सा एक क्रिष्णा कौन मैंसे कौन एक क्रिष्णा की सायग नदी नहीं है दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों जो तेल है दोस्तों कि किसके सायक नदी रहेगी पहले तो यहा दिखो डिया प्लिक केंदेख़ कौन कोन सी आया थे जो एक और यर्लम ब्धियो दिन अधियों अ अधियों पंच गंगा दिखोर और भी यह आध गास आया रएवnal ओगी यह किसका सैंदे यह कि प्रमुख साइग नदी है रखना जो तेल है किसे निखाला गया है यह रखना है दोस्तों उसको किसे निकाला गया है या रखना जो एडन नहर है大家 तो और किसे निकाला गया है इसके परें डिटेल देते हैं जो एडन नहर आप है उसको 1938 में निकाली गई एक नहर थी और इसकी जो लंबाई कितनी है 65 किलोमेटर लंबी है और यह लगबग 10,000 हेक्टियर भूमी को सिंचित करती है या दखना जो एडर नहर है दोस्तो 1938 में बनाई गई थी यह दामोतर नधी से निकाली गई एक नहर थी और इसकी जो लंबाई है दोस्तो 45 किलोमेटर की है ओर यह लगबग 10,000 हेक्टियर भूमी को क्या है सिंचती है अगला हो इसमें है ति takes min नहर है दोस्तों या क्या है जो तिर वदन WHY यह झाल को दिया व no और दोस्तों किसी नदी पर वस्तित है तो दोस्तों ये थे आज के हमारे 10 क्वेशन अगर आपको हमारी जोग्रोफिक पसंद आ रहे है तो इसको लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलना धन्यवाद दोस्तों